नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति ऑनलाइन प्रणाली उत्तर प्रदेश। आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश राज्य के जो छात्र हैं वह अपनी Scholarship Payment Status वर्ष 2024 के तहत ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से कैसे चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि उनकी scholarship का पैसा अभी तक आया है या फिर नहीं आया, किस प्रकार से चेक किया जाता है वह जानकारी आपको दी जाएगी। ऑनलाइन आप कैसे चेक कर सकते हैं वह तरीका भी आपको बताया जाएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। Scholarship Payment Status वर्ष 2024 के तहत कैसे आप चेक कर सकते हैं वह जानकारी आपको दे देते हैं। UP Scholarship Payment Status वर्ष 2024 के तहत देखने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जैसे हमने ओपन किया हुआ है। यहाँ पर आने के बाद आपको लिखना है पी एफ एम एस, इतना लिखना है और आपको सर्च कर देना है। जब आप सर्च कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा पी एफ एम एस, इसी पर आपको क्लिक करना है। जी हाँ, जैसे हमने क्लिक किया हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। सबसे पहले आप पी एफ एम एस की फुल फॉर्म समझिए। पी एफ एम एस होता क्या है? पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम, ये पी एफ एम एस की फुल फॉर्म है। अब देखिए यहाँ पर controller general of account ministry of finance. अब यहाँ पर आने के बाद देखिए आपको थ्री डॉट नज़र आ रहे होंगे। ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है, पोर्टल है, तो इसी पर आपको आना है और इन थ्री डॉट्स पर आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक होने के बाद देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको होम का नज़र आ रहा होगा आइकन। इसके बाद यहाँ से इसमें से आपको ये लिखा मिलेगा पेमेंट स्टेटस का। जी हाँ, ये पेमेंट स्टेटस, इसी पर आपको क्लिक करना है। हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक होने के बाद देखिए इसके अंदर ये सभी ऑप्शन ओपन हो चुके हैं। इन ऑप्शन में से आपको डीबीटी स्टेटस ट्रैकर का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। ठीक है, हाईलाइट कर देते हैं डीबीटी स्टेटस ट्रैकर, इसी पर आपको क्लिक करना है।
हमने क्लिक किया और प्रोसेस इस प्रकार से चल गई है। अब यहाँ पर आने के बाद देखिए लिखा है DBT status of beneficiary and payment detail लिखा हुआ है। अब यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले देखिए कैटेगरी यहाँ पर लिखी हुई है। छात्र को अपनी scholarship का पैसा चेक करने के लिए सबसे पहले कैटेगरी का चुनाव करना होता है। अब उत्तर प्रदेश के छात्र को कौन सी कैटेगरी का चुनाव करना होता है, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एनी अदर एक्सटर्नल सिस्टम। जी हाँ, इसी पर क्लिक करके चुनाव करना होता है उत्तर प्रदेश के छात्र को अपनी scholarship का पैसा चेक करने के लिए। अब देखिए यहाँ पर पेमेंट लिखा हुआ है, इसको ऐसे ही रहने देना है। और यहाँ पर विद्यार्थियों को या छात्र को अपनी scholarship का Payment Status check करने के लिए इस कॉलम में अपना रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करना है। रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर अपना दर्ज कर दीजिए और दर्ज करने के बाद यहाँ पर जो वर्ड वेरिफिकेशन कोड दिए गए हैं आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर, वे यहाँ पर आपको दर्ज करने हैं और सर्च के आइकन पर आपको क्लिक करना है। चलिए अब यहाँ पर हम अपना scholarship का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वह यहाँ पर हम दर्ज कर देते हैं और ये कैप्चा कोड भी यहाँ पर हम एज it is दर्ज कर देते हैं। देखिए साथियों, सबसे पहले हमने कैटेगरी का चुनाव किया scholarship चेक करने के लिए, फिर हमने यहाँ पर अपना एप्लीकेशन आईडी नंबर या कह सकते हैं scholarship का रजिस्ट्रेशन नंबर हमने यहाँ पर दर्ज कर दिया है छात्र की। अब यहाँ पर ये वर्ड वेरिफिकेशन के लिए हमने as it is word code दर्ज कर दिए हैं। अब यहाँ पर हम सर्च के आइकन पर क्लिक करना है। इसी प्रकार से आपको भी स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी फुलफिल करनी होती है। देखिए जैसे हम सर्च के आइकन पर क्लिक करते हैं, प्रोसेस चल गई है। अब हमारे सामने अगला पेज भी ओपन हो चुका है। अब यहाँ से हम इसको स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। ध्यान से देखिए और समझिए। देखिए जैसे हम यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर पेमेंट डिटेल लिखी हुई है, एप्लीकेशन आईडी नंबर जो कि पेन जो विद्यार्थी है उनका रजिस्ट्रेशन संख्या है। यहाँ पर आप विद्यार्थी का नाम देख सकते हैं और यहाँ पर बेनिफिशरी कोड है, एजेंसी कोड, स्कीम कोड दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर लिखा है पर्पज नेम क्या है, post matric scholarship state scheme. यहाँ पर आप ये देख सकते हैं। आधार नंबर यानी कि आधार बेस्ड इनको पेमेंट किया गया है scholarship का। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए अमाउंट देखिए लिखी हुई है सात हज़ार चार सौ रुपये। इन लाभार्थी को scholarship का पैसा दिया गया है। अब यहाँ पर रिक्वेस्ट देखिए की गई थी 18 मार्च 2024 को, वैलिडेशन स्टेटस इनका कंप्लीट हुआ 19 मार्च 2024 को। फंड स्टेटस जो अप्रूव्ड बाय एजेंसी 20 मार्च को अप्रूव्ड हो चुका है। जो कोषाधिकारी होते हैं तो उनके साइन भी 20 मार्च को ही हो गए थे। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आप नीचे आइएगा अब यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको इस प्रकार से लिखा नज़र आ रहा होगा फाइल स्टेटस, जिसमें लिखा है बैंक रिसीव 25 मार्च 2024, यानी कि 25 मार्च 2024 को इन लाभार्थियों को scholarship का पैसा सरकार द्वारा इन लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर दिया गया था। अब देखिए यहाँ पर यूटीआर नंबर भी है, ट्रां, ट्रांज PFMS transaction ID number भी है और क्रेडिट डेट भी यहाँ पर दी गई है। अब देखिए ये हमारा यानी कि यूट्यूब रेशो में फ़ोन है तो इस वजह से ये पूरा यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। जब इसको आप लैंडस्केप में करेंगे तो ये आपको नज़र आ जाएगा। तो जैसे वैसे हमने आपको दिखा दिया है कि फाइल जो स्टेटस है बैंक में 25 मार्च को जो scholarship का पैसा था वे ट्रांसफ़र सरकार द्वारा कर दिया गया था। सभी इन्फॉर्मेशन आपको ऑनलाइन दी जा रही है scholarship से संबंधित कि आप अपना Scholarship Payment Status 2024 के तहत कैसे चेक कर सकते हैं, वे सभी जानकारी हमने आपको दे दी है। यदि आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में आकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।